वीवो Ayy practical जिखेने हल्लो दोस्तो कैसे हो आप सब आई वह आप सब बहुत ही बढ़ी होंगे हमारे चाहलो प типа नई और इंट्रेसिंग वीडियो में आप लोग का बहुत सवागत है दोस्तो दोस्तों आज की वीडियो में हमें एक ऐसे स्मार्टफोन के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसका updated वर्जर अल्रेडी लॉंच हो चुका है बट अभी इस फोन का आना बाकी है हाँ दोस्तों इस फोन का नाम है Vivo V25 5G फोन है यह बहुत ही जल्दी आपको इंडियन मार्केट में लॉंच होता हूँ दिख जाएगा और मेभी आज ही आपको लॉंच होता हूँ दिख जाए तो आज पूरी डीटिल में बात करने वाले हम इस Vivo V25 के बारे में तो वीडियो को पूरा complete end तख देखना ताकि आप लोग को सारी important update मिल पाए इस फोन के बारे में तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करें वीडियो को स्टार्ट करते हैं Hello everybody, my name is Abhinav Saxena and I welcome you all at my channel, All in One, Abhinav तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फोन के बारे में के फोन का लुक जो है वो बहुत ही जादा यूनीक लग रहा है और काफी जादा मिलता जूलता है OnePlus Nord 2 से वहीं पे अगर इस फोन के बारे में की स्पैसिफिकेशन के बारे में बात की जाए तो यहां पे आपको Android 12 देखने को मिल जाएगा वहीं performance के बारे में बात करें तो MediaTek Diamond City 900 processor आपको इसमें देखने को मिलेगा जो कि 2.4 GHz की clock speed के साथ में आएगा और minimum 8GB RAM variant आपको इहां पे देखने को मिलेगा अगर डिस्प्ले के बारे में बात की जाए तो 6.44 inches की AMOLED डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो की 1080 x 2404 pixels के साथ में हैगी यही नहीं यहां पे 98 की refresh rate वाली स्क्रीन आपको देखने को मिल जाएगी गोई लगलास वाइप कर protection भी आपको इहां पे इस phone में देखने को मिलेगा अब बात करते हैं camera के बारे में जिसके लिए वी वो बहुत जादा popular है और popular ही नहीं है जो इसके whitish background जो आप देखते हैं camera में उसके लिए बहुत जादा popular है तो यहां पे back side पे यहां रेर साइट पे आपको ए triple rear camera setup देखने को मिलेगा जिसमें जो primary camera है वो wide angle रहने वाला है 64 megapixel का Polotband 8 megapixel ultra wide angle camera 2 megapixel macro with LED flash और front में आपको यहां पे 50 megapixel का wide angle camera देखने को मिल जाएगा तो जो selfie जिस चीज के लिए वीवो famous है इस पे ही वो लोग काम कर रहे है front में आपको ए 50 megapixel का wide angle selfie camera देखने को मिलेगा मुझे इस phone की सबसे अची बात यह लग रही है कि यहां पे दोनों ही side से यानि rear side से front side से दोनों ही side से आप 4K video recording कर पाएंगे 30fps में ऐसा अभी तक leaks आ रहे हैं बाकी launch पे यह चीज confirm हो जाएगी वहीं battery के बारे में बात की जाए तो 4500mAh की battery देखने को मिलेगी जो कि एक 44W fast charger के साथ मेंगी और C type port आपको यहां पे देखने को मिल जाएगा अब दोस्तों सबसे important चीज यार कि यह phone expandable नहीं है तो आप इसको extend नहीं कर पाएंगे यह phone extendable नहीं है तो आप इसको extend नहीं कर पाएंगे तो जो भी variant ले आप वो सोच समझ के लेना कब launch होगा तो यह maybe आज ही launch होता हूँ आपको दिख जाए 15th of September को अब किस price इन में आएगा यह बहुत जादा अभी जग rumors है बट मेरे according अगर यह 25,000 के नीचे आता है तो यह best phone होगा आप लोगों के लिए बट अगर 25,000 के उपर आता है तो दोस्तो यही सारी चीज़े आपको और भी phone में देखने को मिल जाएगी बट हाँ अगर आप कोई ऐसे person है जिनका camera photography का बहुत जादा शौक है या वीडियो बनाते है तो आप definitely इस phone के जाद में जा सकते है तो कि इसका camera और 4K वीडियो recording का जो option है वो आपको बहुत जादा help करने वाला है तो दोस्तो यही सारी बाते थी इस Vivo V25 के बारे में अगर आप लोगों को वीडियो informative लगी है पसंद आईए तो like ज़रूर कर देना नमारे चल्ब भी नए हो subscribe कर लेना तो this is all from my side thank you so much guys for watching my video